तो देखो प्यारे बच्चों, इस वाले अगर क्वेश्चन को देखोगे बेसिकली तो देखो इसमें क्या है कि Young's modulus of steel wire is 6 metre. तो अगर कोई स्टील का वायर है जिसका जो Young's modulus है वो 6 मीटर है, ये steel wire है, इसका लेंथ जो है वो 6 मीटर यहाँ पे मेंशन है ऑलरेडी, ठीक है, क्लियर है। और इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन भी अपन को इधर दिया हुआ है 3 मिलीमीटर यहाँ से स्क्वायर, ठीक है, एरिया। और इसका Young's modulus भी दिया हुआ है 2 × 10 की पावर 11, यहाँ पर Young's modulus है। If the wire suspend through a support of a given planet, अच्छा ये तो पूरे, अगर मैं यहाँ पर एक सपोर्ट लगा देता हूँ, ये सपोर्ट, ये ऑफ the given planet, ये वाला जो सपोर्ट है ये मैंने यहाँ पे वेट लटका दिया, ठीक है ना। तो वेट लटका दिया तो इस वेट जो है, ये वेट mg नीचे लगेगा वर्टिकली डाउनवर्ड, इसकी वजह से वायर में इलोंगेशन जनरेट हो जाएगा। Block 4 kg attached to the free end of the wire, acceleration due to gravity on the planet is 1/4 value of earth। मतलब यहाँ पर जो g की वैल्यू है वो 1/4 g of earth है। तो g of earth कितना है, तो g of earth यहाँ पर मैं ले लेता हूँ अप्रॉक्सीमेटली 10 ले लेता हूँ, तो ये 4, मतलब g की वैल्यू इस प्लेनेट पे g/4 है यहाँ इतनी। तो कहता है इलोंगेशन इन वायर, तो यहाँ दिया हुआ g की वैल्यू 10 लेना है, तो इस वायर में कितना इलोंगेशन हुआ होगा वो हमें पता करना है। चलो हम लोग एक ऐसे प्लेनेट पे चले गए हैं, अननोन प्लेनेट पे, एलियन वाले, तो इलोंगेशन वहाँ भी फिजिक्स ऐसे ही पढ़ाई होती है। तो elongation y is equal to F L और ए डेल्टा एल यहाँ से, तो यहाँ से तुम इलोंगेशन डेल्टा एल की जो वैल्यू निकालोगे वो आ जाएगा F L A Young's modulus by. तो एफ की वैल्यू कितनी है देखो, एफ यहाँ पर ये जो है अप्लाइड फोर्स, एफ की वैल्यू mg के इक्वल है और लेंथ एक्चुअल लेंथ और एरिया क्रॉस सेक्शन इतना इलोंगेशन। मास की वैल्यू डालो तो मास की वैल्यू डालोगे तो यहाँ से मास 4 के 4 और जी की वैल्यू 10/4 यहाँ से, और लेंथ की वैल्यू कितनी है तो लेंथ की वैल्यू है 6 और divided by area of cross section. तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन तुम देखोगे तो 3 है यहाँ पे, तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन 3 है और 3 मिलीमीटर है 10 की पावर -6 मीटर और Young's modulus 2 × 10 की पावर 11 है। तो ये सारी पूरी पूरी वैल्यू है, सॉल्व करोगे तो यहाँ से जो डेल्टा एल की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी 0.1 ये है मिलीमीटर, ये वाली चीज़। तो 0.1 मिलीमीटर अगर तुम देखोगे तो फाइनली हाँ, तो 0 पॉइंट या 1/10 into की पावर -3 मीटर, ठीक है, या 0.1, तो 0.1 मिलीमीटर मतलब थर्ड ऑप्शन सही है, बाकी गलत है। बहुत कम इलोंगेशन हुआ होगा तो इसमें हम कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। Thank you, bye bye, take care.